Hi, I am Iqbal from Hire Indians and Key Global Immigration Services. So आज हम आपके सामने एक न, एक और सक्सेस स्टोरी लेकर आए हैं मिस्टर Devender Prakash की, जो कि एक कुक हैं। सो, मैं इन्हें बधाइयाँ देना चाहूँगा इनके Canada के Work Permit अप्रूवल की। Mister Devender Prakash, congratulations.
Thank you sir.
आप कुछ बोलना चाहेंगे अपने बारे में हमारे व्यूवर्स को?
जी बिल्कुल सर, मेरा नाम Devender Prakash है और मैं शिमला से बिलोंग करता हूँ। मैं पिछले दस साल से Kuwait में एज ए कुक काम कर रहा था।
सो, Devender जी, आप दस साल से Kuwait में थे, वेल सेटल थे, Canada जाने का क्यों प्लान करा आपने?
मैं पिछले दस साल से Kuwait में काम कर रहा था सर, पर मुझे परमानेंट सेटलमेंट की कोई ऑप्शन नहीं मिल रही थी। सो, उसके बाद मैंने डिसाइड किया Canada जाने के लिए ताकि मैं अपना बेटर फ्यूचर वहाँ पे सेटल कर सकूँ सर।
ओके ग्रेट। सो आपने हमारी हायर इंडियंस और की Global Immigration को ही चूज़ किया।
जी बिल्कुल सर।
आपने इससे पहले हमारे बारे में कुछ अपने कहीं से आपने इंक्वायरी की, कुछ पता किया?
जी मुझे फ्रेंड के थ्रू फ्रेंड्स के थ्रू पता लगा था सर कि global and hire Indian immigration के प्रोसेस के उन्होंने बताया था आप प्लीज़ कांटेक्ट कर सकते हो कि ग्लोबल एंड हायर इमिग्रेशन के लिए।
ओके, सो आपका इंटरव्यू कैसे हुआ था?
इंटरव्यू सर ऑनलाइन हुआ था, बट मैं Canada में था, कैनेडियन एम्प्लॉयर इंडिया में आए हुए थे, बट मैं उस टाइम Kuwait में था, सो इंटरव्यू ऑनलाइन ही हुआ था सर।
ओके ओके गुड। सो आप अपनी प्रोसेसिंग के बारे में कुछ बताएंगे, अपने डॉक्यूमेंटेशन के बारे में, uh, जैसे आपके पास आइल्स के स्कोर प्रॉपर नहीं थे।
जी बिल्कुल, डॉक्यूमेंट का प्रोसेस बहुत स्मूथ रहा और uh, मेरा जो आइलेट्स आइलेट्स के लिए मुझे की ग्लोबल एंड हायर इमिग्रेशन द्वारा रिकमेंड किया गया था, बट मेरा वो स्कोर आ नहीं पाया सर जिसकी रिक्वायरमेंट थी, बट फिर भी उसके बावजूद भी मेरा वीज़ा आ चुका है।
सो व्यूवर्स, इनके कम स्कोर के बाद भी इनका वीज़ा लग गया है, बट मैं हमेशा आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप सी एल बी फाइव के साथ ही अपनी एप्लीकेशन सबमिट करें।
सो
ओके, सो आप और कुछ आपने कोई परेशान प्रॉब्लम फेस करी डॉक्यूमेंटेशन के टाइम पे किसी तरीके की?
जी बिल्कुल नहीं सर, डॉक्यूमेंट में कोई प्रॉब्लम नहीं आई और कि, कि global and hire Indian immigration द्वारा मुझे सारे डॉक्यूमेंटेशन की कोई दिक्कत नहीं आई और मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा सर।
सो, आप अपना व्यूवर्स को वीज़ा दिखा सकते हैं?
जी बिल्कुल sir, this is my visa. Thank you.
So so, uh, आप कुछ हमारे uh, अपने रिकमेंडेशन करना चाहते हैं अपने फ्रेंड्स या फिर अपने रिलेटिव्स को, कल को जिन जिन्हें भी Canada का ड्रीम है या सेटल होना चाहते हैं तो?
जी बिल्कुल बिल्कुल, हाँ। किसी का अगर प्लान हो Canada जाने के लिए तो बिल्कुल आप की ग्लोबल एंड हायर इमिग्रेशन से कांटेक्ट करें। Thank you.
So guys, if you have experience uh, in F and B production or F and B services and you have a dream to settle in Canada, so uh, you can contact to uh, us on below given number, okay? And definitely we will help you to be settled down in Canada. Thank you. Thank you, Mr.
Thank you, thank you sir, thank you so much, thank you sir.
Devender ji. Thank you. Nice to meet you. Thank you.